नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप लोग ज्योतिष ज़रा हट के, आपके साथ मैं हूं आपका Astrofriend संतोष संतोषी। दिनांक 15 मई तक आप घर बैठे टेलीफोनिक कंसल्टेंसी महा डिस्काउंट के साथ ले सकते हैं। जी हाँ, 15 मई तक अगर आप इक्यावन सौ जमा करते हैं तो इक्यावन सौ में आपको तीन कुंडली दिखाने का एक बड़ा अवसर हम आपको दे रहे हैं। बहुत बड़ा अवसर हम आपको देंगे। यह आपके लिए एक अवसर, बस समझ लीजिए कि आपदा में अवसर है। लॉकडाउन है तो हमने आपको अवसर दिया कि आप घर में बैठे हैं तो लाभ ले लीजिए। विषय आज का बताते हैं। देखिए, हर कोई जीवन में दान बहुत करता है। हमारी भारतीय संस्कृति में दान का महत्व भी बहुत है। ग्रह शांति के लिए भी दान हम लोग करवाते हैं। अलग-अलग मुहूर्तों पर एकादशी आदि पर खूब दान होता है, अमावस्या आदि पर खूब दान होता है, पूर्णिमा आदि पर दान होता है। दान करके, दान को शास्त्र इस प्रकार से देखते हैं कि आपने कुछ बो दिया जिसे अब आपको काटने को मिलेगा। बहुत सारी कहानियां, कथाएं हैं। अ, द्रौपदी के लिए आता है कि उन्होंने एक ऋषि को अपने वस्त्र फाड़ करके उनकी, अ, लज्जा ढकी थी, तो जिसकी बाद वो वस्त्र उनके जब चीर हरण हुआ था तो वो लाभ दिया था। तमाम ऐसे बहुत सारी कथाएं प्रचलित हैं, शास्त्रों में वर्णित हैं। दान का महत्व, दान की महिमा अपरंपार है, एक्सट्रीम है। बट ज्योतिषीय आंकलन, ज्योतिष विज्ञान और ज्योतिषीय विधा में चीजों को बहुत अलग नजरिए से देखा जाता है। जैसे ज्योतिष के आईने से हमने उस दिन बताया था कि सूर्य को जल से अर्घ ना दे करके घी से अर्घ दिया जाए, जब हम ग्रह शब्द ले आए, ग्रह प्लैनेट दिया था ना, वीडियो डाला था, खूब लोग बकबकाए थे, मूर्ख ससुरे जो सम-, समझते नहीं है। अरे पूरी वीडियो में हमने चीख चीख के कहा कि भैया सूर्य देव के रूप में और पितर के रूप में जितना मर्जी जल डालिए, हम कहाँ मना कर रहे हैं, लेकिन अगर कुंडली वाले ग्रह, कुंडली वाले प्लैनेट जो सूर्य है, जो जीरो डिग्री का है, उसको बल देना है तो घी से अर्घ दीजिए। इतना ही कहा था हमने। क्या गलत कहा भैया, क्या गलत कहा? अब उस पर लगे कमेंटबाजी करने, तो खैर भगवान उनको सद्बुद्धि दे। आज दान जो हम ला रहे हैं, सब दान किया जा सकता है अलग-अलग विषय पर, लेकिन कुंडली से आज हम कुछ दान मना करेंगे। मेष से लेकर मीन तक क्या दान करने से भाग्य क्षरित होगा, भाग्य का क्षय होगा, आज हम बताएंगे राशि के हिसाब से, मून साइन के हिसाब से।
आप लग्न से भी कैलकुलेट कर सकते हैं, तो मतलब दो दान फिर आपको रोकना पड़ेगा। तो मैं भी यही करता हूं, मेरा जैसे मकर लग्न वृश्चिक राशि है तो मैं दो दान रोकूंगा। तो लग्न और राशि दोनों को कैलकुलेट कर लीजिए। मेष, मेष वालों को गुप्त रूप से बहुत रहस्यमयी चीज बता रहा हूं, ध्यान दीजिएगा। अगर आपका मेष लग्न राशि है तो आप पीले रंग की वस्तुएं और घी, देशी घी का दान कतई ना करिए। प्लस पाठ्य पुस्तक का भी दान मेष लग्न और राशि वाले ना करें तो बेहतर है। अगर ऐसा करते हैं तो आपके लिए कई तरह से कष्ट बढ़ जाएगा और आपका भाग्य प्रभावित होगा। वृषभ राशि, वृषभ लग्न, आपको काले रंग की वस्तुएं और वृषभ वालों को काले रंग की वस्तुएं और सरसों का तेल दान नहीं करना है। प्लस नमक का भी दान आपके लिए बहुत अशुभ होगा, आपका भाग्य प्रभावित हो जाएगा। मिथुन लग्न, मिथुन राशि, आपको उड़द की चीजों का दान करना नेष्ट है, अशुभ है, आपका भाग्य प्रभावित होगा। प्लस कोयला और सरसों का तेल दान नहीं करना है। कर्क राशि, कर्क राशि वालों को जो चीज दान नहीं करना है वह है धन दान, पैसा दान नहीं करना है, आपके लिए अशुभ होगा, आपका भाग्य प्रभावित होगा। प्लस पहने हुए कपड़े दान नहीं करना है कर्क वालों को। सिंह राशि, क्या दान नहीं करना है? औषधि दान नहीं करना, दवाइयां प्लस कॉपी किताब, ध्यान दीजिएगा, प्लस रक्तदान नहीं करना है, अशुभ है। कन्या राशि, आपको मीठा दान नहीं करना है। तुला राशि, अगर आपकी राशि तुला है, पहने हुए कपड़े नए दे सकते हैं, पहने नहीं देने हैं। पहने हुए कपड़े और सरसों का तेल दान नहीं करना है, भाग्य बढ़ जाएगा, भाग्य प्रभावित होगा। वृश्चिक राशि, आपको जल दान नहीं करना है, पानी दान नहीं करना है, बेच सकते हैं। जैसे आपने किसी को बहुत जरूरत है दिया तो दो रुपये ले लीजिए, शगुन कर दीजिए। और श्रृंगार की कोई सामग्री दान नहीं करना है, जैसे ज्वेलरी, बिछिया, पायल, अलता, सिंदूर, ये सब श्रृंगार जो सोलह श्रृंगार में आते हैं। धनु राशि, औषधि अर्थात दवा का दान नहीं करना है, कॉपी किताब स्टेशनरी का दान नहीं करना है। मकर राशि, वस्त्र, नया वस्त्र दान नहीं करना है, पुराना कर सकते हैं, नया वस्त्र दान नहीं करना है और काजल दान नहीं करना है। कुंभ राशि, मीठा दान नहीं करना है और आटा दान नहीं करना है। मीन राशि, मीन, आपको क्या दान नहीं करना है? ब्लड, रक्तदान और दवा का दान और लाल रंग की चीजें दान नहीं करना है। बस, तो ध्यान दीजिएगा, ये कुछ दान ऐसे होते हैं जो अनजाने में आप कर देते हैं, ग्रह उकसा देते हैं, आपने किया और वो चीज़ आपके जीवन से चली गई। तो बहुत बचा करके हमें दान दक्षिणा का ध्यान से काम करना चाहिए। अपवाद स्वरूप किसी के जान को बचाने के लिए कभी भी कुछ भी कर सकते हैं आप, उसका कोई बंधन नहीं है। जनरल हमने बताया है जिस पर आपको ध्यान देना होगा। घर बैठे पाँच हज़ार एक सौ रुपये जमा करके तीन कुंडली दिखा सकते हैं। समय कम है, जल्दी से अपना स्थान बुक कर लीजिएगा। हमें अनुमति दीजिएगा, आप लोग अपना ख्याल रखिए। वीडियो पसंद आया हो तो शेयर जरूर करिए। रात ग्यारह बजे फेसबुक पेज पर एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी वाले पेज पर लाइव भी आप जुड़ सकते हैं। नमस्कार, श्री राधे। नमस्कार, बहुत बड़े छूट के साथ जानकारी देने हम आप लोगों के समक्ष उपस्थित हुए हैं। इक्यावन सौ रुपए में तीन कुंडली दिखा सकते हैं। यह छूट एक मई 2021 से लेकर 15 मई 2021 के बीच में ही वैलिड है। आप अगर 1 मई से 15 मई के बीच कभी भी इक्यावन सौ रुपये हमारे नक्षत्र 27 मीडिया प्राइवेट लिमिटेड के अकाउंट में जमा करते हैं तो जमा करने के बाद आप एलिजिबल हो जाते हैं, योग्य हो जाते हैं तीन कुंडली दिखाने के। एक परिवार के तीन कुंडली आप दिखा सकते हैं। अधिक और विस्तृत जानकारी के लिए nine five six zero double four seven triple zero, nine nine one zero two nine one eight five zero और nine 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 zero two four zero nine nine पर अभी व्हाट्सअप करिए।
समर डिस्काउंट, ये स्पेशल डिस्काउंट है। कोरोना के समय में घर बैठे पॉजिटिव रहते हुए तीन कुंडली दिखाने का अद्भुत मौका है। 15 मई के बाद यही तीन कुंडली आप दस हजार पाँच सौ में दिखा पाते, तो है ना ये फायदे का सौदा। भाई घर में बैठे हैं, आपके पास समय ही समय है, तो जानिए विस्तार से अपने अपनों के बारे में कि कैसे भविष्य को संवारा जाए। और ये भी जान सकते हैं कि कहीं आप कोविड के शिकार तो नहीं हो सकते। राम राम राम, भगवान क्षमा करे, कोई ना हो, सब बचें, अपनों के साथ रहें, सुरक्षित रहें और ज्योतिष विज्ञान का विशेष लाभ लें। Thank you.